दोस्तों, पाइक फिश एक परिवार बनाती है जिसका नाम उसके सिर के आकार के आधार पर रखा गया है। पाइक मछलियों में एक लॉन्ग बॉडी, एक भाले के आकार का सिर होता है जो पाइक के नाम पर हथियार जैसा दिखता है। बहुत हद तक जिसे हथियार के नाम पर उसका नाम रखा गया है। ये मछलियों को खतरनाक शिकारी हैं और यह एक उत्तम मांसाहारी भोजन करती है। वे अपने रास्ते में आने वाली लगभग हर चीज को खा लेती है। उत्तरी पाइक अपने बड़े आकार जैसे भारी वजन के बावजूद अच्छे तैराक हैं। वे आमतौर पर आठ से दस मील प्रति घंटे की रफ्तार से तैरते हैं। उनका आकार और चापलूकता उन्हें एक अच्छे लड़ाई लड़ने की अनुमति देता है। यही वजह है कि वह खेल में मछुआरों के बीच इतने लोकप्रिय हैं। पाइक पूरे उत्तरी गोलार्ध में मीठे पानी की नदियों और झीलों में पाया जाता है। यह सबसे ज्यादा अमेरिका और कनाडा में पाई जाती है। यह तल सहित सभी प्रकार की गहराइयों में जीवित रह सकते हैं। इसका संभोग व्यवहार प्रजातियों के अनुसार थोड़ा भिन्न होता है। नर उत्तरी पाइक मादा को उसके सिर पर धीरे धीरे कोहनी मारकर अंडे छोड़ने के लिए प्रेरित कर सकता है। नर तब अंडे का निषेचन करने के लिए अपने शुक्राणुओं को छोड़ देगा। यह मछली के बच्चों की संख्या एक लाख होती है। पाइक जंगलों में लगभग 10 से 15 वर्ष तक जीवित रहने के लिए जाने जाते हैं। इनका सबसे लंबा जीवन काल 26 वर्ष का होता है। पाइक मनोरंजन और व्यावसायिक मछली पकड़ने दोनों में लोकप्रिय है। यह कृत्रिम मत्स्य पालन के लिए बहुत अच्छी है। हालांकि तेज दांतों की उपस्थिति के कारण मछली को संभालने के लिए अधिक देखभाल की जरूरत होती है। पाइक के पास बहुत लंबा शरीर, फावड़े जैसी नाक और नुकीले दांत होते हैं। प्रजातियों के आधार पर रंग आमतौर पर नीले, ग्रा, पीला, हरे और लाल के बीच में होता है।